नमस्कार साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का career india education में। आज यदि हम बात करेंगे तो प्रबंधन की इस क्लास में वित्तीय बाजार और विपणन एवं प्रबंधन पर चर्चा होगी। थ्योरी की ये नौवीं क्लास है। ऑल टोटल देखा जाए तो दोस्तों अड़तीस क्लासें हैं। इस क्लास को इसलिए लाया गया है ताकि आपके जो अनफैक्चुअल क्वेश्चन हैं वो भी क्लियर होते चले जाएं, या फिर परीक्षा में यदि कोई क्वेश्चन इस तरीके से आ जाता है कि घुमाकर आ जाए तो भी आपने यदि थ्योरी को पढ़ रखा है तो आप उस क्वेश्चन को अच्छे से कर सकते हैं। बाकी इस पूरे टॉपिक का जो सार है वो आप पुरानी जो तीस क्लासें हैं जिनमें अपन ने वन लाइन वाली क्लासें चलाई थी, यानी वन लाइन में प्रश्न और उत्तर थे, उनमें यदि आप लोग देख लेंगे तो पूरा का पूरा सार मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना लेट किए हुए अपन इस क्लास को चालू करते हैं। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, उसके दो फायदे उनको मिलेंगे। पहला तो ये है कि उनके पास में नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाएगा, क्योंकि ये जो क्लासें हैं वो कंटिन्यू चल रही हैं तो उनके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। इसके अलावा दूसरी जो क्लास है वह छः बजे चालू हो जाती है hindi की, साढ़े सात बजे सामान्य विज्ञान की क्लास भी चालू हो जाती है, जो क्रमशः एक तरीके से देखा जाए तो पटवारी, जेल प्रहरी, एमपीएसआई या एमपी पुलिस के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। दूसरा आपके लिए जो फ़ायदा मिलने वाला है दोस्तों, पंद्रह मार्च से, कब से? पंद्रह मार्च से जो पटवारी के पेपर होंगे उनका फुल एनालिसिस, किस शिफ्ट में कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं ये करवाया जाएगा। इससे आपका यदि पेपर पंद्रह को है तो, तो कोई समस्या नहीं, पंद्रह के बाद यदि पेपर है तो एक रणनीति बनाने का अच्छा खासा मौका मिल जाएगा और उस रणनीति को पूरा करने के लिए काफ़ी सारी प्रश्नों का आपके पास में संग्रह होगा। चलिए दोस्तों अपन चालू करते हैं इसको। जो लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम से जुड़ जाएं, पीडीएफ आपको वहीं से प्राप्त होगी। सबसे पहले ही आता है वित्तीय बाजार। वित्तीय बाजार को पहले समझ लेते हैं, उसके बाद इसकी चर्चा करेंगे। चलिए, वित्तीय बाजार, Financial market. वित्तीय बाजार वित्तीय परिसंपत्तियों के विनिमय एवं सृजन के लिए एक बाजार है। किसके लिए है बाजार ये? वित्तीय परिसंपत्तियों के विनिमय और सृजन के लिए। वित्तीय बाजार वही अस्तित्व में व्यापार कर व्यापार करता आता है जहां एक वित्तीय लेन देन स्थान लेता है। ये वित्तीय लेन देन वित्तीय परिसंपत्ति की रचना के स्वरूप में हो सकते हैं, जैसे कि एक फर्म के द्वारा शेयर या डिबेंचर्स यानी ऋण पत्रों के आरंभिक निर्गमन अथवा विद्यमान वित्तीय परिसंपत्ति जैसे कि इक्विटी, शेयर, ऋण पत्र तथा बंध पत्रों का क्रय एवं विक्रय करना आदि। ये सभी क्या कहलाता है दोस्तों? वित्तीय बाजार कहलाता है। वित्तीय बाजार को पढ़ना दोस्तों इसलिए अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी के बाद इसी में हमने जो एक नया टॉपिक जोड़ा हुआ है जो कि ऑलरेडी है और आप लोगों को उसको पढ़ना भी जरूरी है, वो है वित्तीय प्रबंधन। इसीलिए पहले वित्तीय बाजार को समझ लें कि ये क्या है, तब उसके साथ में प्रबंधन को हम ऐड करेंगे।
वित्तीय बाजार के कार्य, अब इनके थोड़े कार्य देख लिए जाएं, कार्य क्या हैं। वित्तीय बाजार एक अर्थव्यवस्था में दुर्लभ संसाधनों के विनियोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यानी कि मान लीजिए आपने कोई संगठन चालू किया, अब आपके लिए एक तरीके से देखा जाए तो यदि वित्त नहीं है तो आप बड़ी-बड़ी चीज़ें, मशीनें या महत्वपूर्ण जो आपके संगठन में सहयोग कर सकें वो आप कैसे खरीदेंगे। तो देखिए उन्होंने पहले ही बताया कि अर्थव्यवस्था में दुर्लभ संसाधनों के विनियोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसके लिए वे निम्नलिखित चार, ये वो चार हैं, निम्नलिखित चार एक तरीके से देखे जाए तो चार कार्य करते हैं। देखते हैं, चलिए वित्तीय बाजार के कार्य। वित्तीय बाजार एक अर्थव्यवस्था में दुर्लभ संसाधनों के विनियोजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जिसके लिए वे निम्नलिखित चार महत्वपूर्ण कार्य संचालित करते हैं। ये है वो चार कार्य। चलिए सबसे पहले वाले को देखते हैं, वित्तीय परिसंपत्ति हेतु द्रवता प्रदान करना। ठीक है, चलिए वित्तीय बाजार एक वित्तीय परिसंपत्ति को आसानी से बेचने व खरीदने को टैक्स योग्य बनाता है। क्या योग्य बनाता है? टैक्स योग्य। ऐसा करते हुए वित्तीय परिसंपत्तियों को द्रवता प्रदान करते हैं ताकि उन्हें आवश्यकता अनुसार आसानी से रोकड़ यानी नगद में परिवर्तित किया जा सके। परिसंपत्तियों के धारक वित्तीय बाजार के प्रक्रम के माध्यम से अपनी वित्तीय परिसंपत्ति को हाथों हाथ आसानी से विक्रय कर सकें। क्लियर। दूसरा आता है बचतों को गतिशील बनाना तथा उन्हें अधिकाधिक उत्पाद उपयोग में संरणित करना। वित्त बाजार बचतकर्ता से बचतों को निवेशकों तक अंतरित करने की सुविधा पूर्ण बनाते हैं। यह बचतकर्ताओं को विभिन्न निवेशकों का विकल्प प्रदान करते हैं और इस प्रकार के अधिशेष निधियों को सर्वाधिक उत्पादक उपयोग में संरणित करने में मदद करते हैं। देखिए कितने काम हो गए वित्तीय बाजार के। त्रुटियों की खोज को सुसाध्य बनाना। जैसा कि हम सभी जानते हैं, सुसाध्य का मतलब सही बनाना। जैसा कि हम सब जानते हैं, मांग एवं आपूर्ति की ताकतें बाजार में किसी सामान या सेवा की एक कीमत स्थापित करने में सहायता करती हैं। वित्त बाजार में भी हाउस होल्ड की निधियों के आपूर्तिकर्ता तथा व्यावसायिक फर्में मांग का प्रतिनिधित्व करती हैं। इन दोनों के बीच परस्पर क्रिया उस वित्तीय परिसंपत्ति की कीमत या मूल्य तय करने में सहायता करती है जिसका उस विशिष्ट बाजार में व्यापार किया जाना है। क्लियर। द्रव्य या मुद्रा बाजार। अब भैया मनी मार्केट को समझ लेते हैं। इन सबको समझेंगे तभी हमको एक तरीके से देखा जाए तो वित्तीय प्रबंधन जब आएगा तब समझ में आएगा, विपणन प्रबंधन समझ में आएगा। द्रव्य या मुद्रा बाजार एक छोटी अवधि की निधियों का बाजार है। छोटी अवधि यानी कि समय कम है, समय कम है या कम समय के लिए, जो ऐसे द्रव्य संपत्तियों का निपटान करता है जिनकी परिपक्वता अवधि एक वर्ष तक की होती है। याद रखिएगा मनी बाजार की बात चल रही है। ये परिसंपत्तियां द्रव्य के लिए निकट विकल्प होती हैं। यह ऐसा बाजार है जहां कम जोखिम, आरक्षित तथा लघुकालिक ऋण प्रपत्र होते हैं, जो कि उच्च तरल, दैनिक, निर्गमित तथा सक्रिय तिजारती, तिजारती का मतलब होता है व्यापार योग्य होते हैं। क्लियर? ये कम अवधि के लिए होता है, इसकी ये विशेषता याद रखिएगा। मुद्रा बाजार के प्रपत्र, अब उनको देखते हैं वो कौन-कौन से प्रपत्र हैं। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट, सबसे पहला आता है राजकोष ट्रेजरी, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्रश्न इससे आता है। वन लाइन क्वेश्चन में आप लोग देखेंगे कि इसका अपन ने बार बार प्रयोग किया था। उसमें जितने भी क्वेश्चन दोस्तों बार बार प्रयोग हुए हैं उनका मुख्य कारण यही है प्रयोग करने का कि वो बार बार पूछे गए हैं। क्लियर? राजकोष ट्रेजरी बिल मूलतः एक वर्ष से कम अवधि में परिपक्व होने वाले भारत सरकार के द्वारा ऋण दान के रूप में दिया जाने वाला एक लघुकालिक प्रपत्र होता है। इन्हें शून्य कूपन बंद पत्र के नाम से भी जाना जाता है, जिन्हें केंद्रीय सरकार के पक्ष में भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा निधि की लघुकालिक आवश्यकताओं के लिए जारी किया जाता है। ये राजकोष बिल एक वचन पत्र के स्वरूप में जारी किया जाएगा। किसके रूप में जारी किया जाएगा दोस्तों? वचन पत्र के रूप में। प्रश्न बन गया, प्रश्न बन गया कि राजकोष ट्रेजरी किसके रूप में जारी किए जाते हैं, तो वचन पत्र के स्वरूप में, इसको याद रखिए। दूसरा आता है वाणिज्यिक या तिजारती पत्र। वाणिज्यिक पत्र एक अल्पकालिक आरक्षित वचन पत्र है जो वेचन के द्वारा अंतरणीय एवं पराक्रमेय वेचनीय है तथा परिपक्व अवधि यानी निश्चित समय के पश्चात एक सुनिश्चित स्थिर अंतरण या सुपुर्दगी होती है। यह बृहद एवं उधार पात्रता कंपनियों के द्वारा अल्पकालीन बाजार दर से कम दर पर निधि उगाहने के लिए जारी करती है। इनकी परिपक्वता अवधि प्रायः पंद्रह दिन से लेकर एक वर्ष की होती है। ये भी एक वर्ष तक के होते हैं। अब है शीघ्रावधि द्रव्य। शीघ्रावधि बर, इसको बोलते हैं क्विक मनी। क्या बोलते हैं? क्विक मनी। शीघ्रावधि द्रव्य एक लघुकालिक मांग पर पुनर्भुगतान वित्त है। इसकी परिपक्वता अवधि एक दिन से पंद्रह दिन तक की होगी। इसकी अवधि देख लीजिए, एक से पंद्रह दिन। प्रश्न बन गया। तथा अंतर बैंक अंतरण के लिए उपयोग किया जाता है। वाणिज्यिक बैंकों को एक न्यूनतम रोकड़ शेष अनुरक्षित करना होता है, जिसे रोकड़ आरक्षण या नकदी रिजर्व अनुपात कहते हैं। क्या बोलते हैं? नकदी रिजर्व अनुपात। इस पर भी प्रश्न आया था दोस्तों, याद करिए, आप लोगों ने अच्छे से पढ़ रखा है उसको, है ना। चलिए पूंजी बाजार, अब देखते हैं भैया कैपिटल मार्केट क्या है। कैपिटल मार्केट, यहाँ कैपिटल मार्केट शब्द सुसाध्य और संस्थानिक व्यवस्था या प्रबंध को संदर्भित करता है। किसको करता है? सुसाध्य, जिसको साधा जा सके, और संस्थानिक व्यवस्था या प्रबंध को संदर्भित करता है, जिसके माध्यम से दीर्घकालिक निधि, ऋण एवं इक्विटी दोनों ही उगाहे या वर्धित या निवेशित किए जा सकते हैं। इसके अंतर्गत सारणियां, प्रणाली की एक श्रृंखला सम्मिलित होती है, जिसके माध्यम से एक समुदाय की बचतों को औद्योगिक एवं वाणिज्यिक उद्यमों तथा सामान्यतः राज्य की उपयोग के लिए उपलब्ध कराया जाता है। ये होता है पूंजी बाजार या कैपिटल मार्केट। इनको भी दोस्तों दो भागों में बांटा गया है, एक है प्राथमिक बाजार, एक है द्वितीयक बाजार। इनसे प्रश्न अक्सर आते हैं। प्रश्न की प्रकृति ये हो जाती है कि प्राथमिक बाजार द्वितीयक बाजार से किस तरीके से अलग है। इन दोनों के काफ़ी अंतर होते हैं, तो अंतर से भी रिलेटेड प्रश्न आ जाते हैं। तो हम एक एक को उठाते हैं और देखते हैं। पूंजी बाजार एवं मुद्रा बाजार में सबसे पहले अंतर को देख लें। अभी अपन ने मुद्रा बाजार देखा था, अब पूंजी बाजार। सबसे पहले अवधि, पीरियड। पूंजी बाजार के दीर्घ अवधि एवं मध्य अवधि की प्रतिभूतियों के सौदे होते हैं, जैसे समता अंश एवं ऋण पत्र। मुद्रा बाजार में प्रपत्र अधिकतम एक वर्ष के लिए होते हैं, कभी-कभी तो यह केवल एक दिन के लिए भी जारी किए जा सकते हैं। तो एक अंतर आप लोगों ने ये देख लिया कि अगर देखा जाए तो मुद्रा बाजार की जो समय सीमा है वह लघु अवधि के लिए होती है। दूसरी बात, एक वर्ष से अधिक नहीं होती, जबकि पूंजी बाजार में यह ज़्यादा हो सकती है। लघु बाजार में तो कभी-कभार एक दिन के लिए भी ये ऐसे प्रपत्र जारी किए जाते हैं। चलिए प्रलेख, द डॉक्यूमेंट्स, इनको देख लेते हैं क्या है। पूंजी बाजार जिन प्रलेखों में क्रय विक्रय किया जाता है उनमें प्रमुख हैं। <clears throat> मुद्रा बाजार में जिन प्रपत्रों में व्यापार होता है उनमें प्रमुख हैं लघु अवधि के ऋण प्रपत्र, जैसे व्यापार बिल, टी बिल, जमा प्रमाण पत्र एवं वाणिज्यिक पेपर। प्रलेख, अभी इसके जो उदाहरण है वो यहाँ पर नहीं लिखे हुए हैं, अभी अंतर में वो उदाहरण आ जाएंगे। मुद्रा बाजार के आप लोग देख लीजिए कौन कौन से होंगे। लघु अवधि ऋण प्रपत्र जैसे व्यापार बिल होगा, टी बिल होगा, जमा प्रमाण पत्र होगा, वाणिज्यिक पेपर होगा, इन्हीं से प्रश्न आ जाएगा। संभावित प्रतिफल, पूंजी बाजार में विनियोजित राशि पर नियोजकों को मुद्रा बाजार की तुलना में अधिक उच्च दर में प्रत्यय मिलता है। ये प्रतिभूतियां यदि लंबी अवधि की होंगी तो इन पर आय की संभावना अधिक होती है। प्रथम तो समता अंशों पर पूंजीगत लाभ की संभावना होती है, दूसरे लंबी अवधि की में कंपनी की समृद्धि में उच्च लाभांश एवं बोनस निर्गम रूप से शेयर धारकों की भी हिस्सेदारी होती है। अब देखते हैं हम प्राथमिक बाजार। प्राथमिक बाजार क्या है? प्राइमरी मार्केट। प्राथमिक बाजार को नए निर्गमन बाजार के रूप में भी जानते हैं। यह नई प्रतिभूतियों से निपटता है जो कि पहली बार निर्गमित होती हैं। एक प्राथमिक बाजार का आवश्यक कार्य बचतकर्ताओं से निवेश योग्य निधियों को नए उद्यम स्थापित करने की आवश्यकता वाले उद्यमियों तक या फिर जो पहली बार प्रतिभूतियों को जारी करके अपने विद्यमान व्यवसाय का विस्तार करना चाहता है। इस बाजार के निवेशक बैंक, वित्तीय संस्थान, बीमा कंपनियां, म्यूचुअल फंड तथा व्यक्तिगत रूप में होते हैं। द्वितीयक बाजार, सेकेंडरी मार्केट क्या है? द्वितीयक बाजार को हम स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक बाजार के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, प्रश्न आता है कि स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक बाजार क्या है, तुरंत आंख बंद कर लेना अपनी और लगा देना द्वितीयक बाजार है। क्लियर। यह विद्यमान प्रतिभूतियों के लिए क्रय एवं विक्रय का बाजार है। क्लियर है। यह विद्यमान निवेशकों को विनिवेश तथा नए निवेशकों का प्रवेश करने में सहायता प्रदान करता है। इसके साथ ही यह वर्तमान प्रतिभूतियों को द्रवता एवं विक्रेता उपलब्ध भी कराता है। तो द्वितीय बाजार को आप लोग समझ पाए कि यही स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक मार्केट है। क्लियर? चलिए, इसके साथ ही यह निधियों का अधिक उत्पादक एवं निवेशों में विनिवेश एवं पुनर्विनिवेश के माध्यम से निधियों को संगठित करके आर्थिक प्रगति में भागीदारी करता है। प्रतिभूतियों को सेबी के द्वारा भी, सेबी को पढ़ेंगे अपन, सेबी बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, सेबी को हम पढ़ेंगे, है ना। प्रदिष्ट नियामक ढांचे के अंतर्गत क्रय विक्रय, चुकाई या निकासित या निपटाया जाता है। सूचना तकनीक की प्रगति ने शेयर बाजार स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से ट्रेंडिंग टर्मिनलों के द्वारा देश भर में कहीं भी व्यापार के लिए पहुंच को सरल भी बना दिया गया है, सरल बना दिया है। क्लियर? हम देखते हैं प्राथमिक बाजार और द्वितीयक बाजार में अंतर। नए निर्गमों का बाजार भी बोलते हैं प्राथमिक बाजार को, और द्वितीयक बाजार स्टॉक एक्सचेंज क्या है देखते हैं। पहला, इसमें नई कंपनियों के द्वारा प्रतिभूतियों का विक्रय होगा अथवा निर्वर्तमान कंपनियों के द्वारा निवेशकों को नई प्रतिभूतियों का निर्गमन होगा। समझना, विक्रय होगा या निर्गमन होगा। इसमें केवल निर्वातमान, निर्वत, नि, निवर्तमान शेयर का ही व्यापार होता है। ये इनका पहला मुख्य अंतर है। दूसरा देखते हैं, इसमें प्रतिभूतियों को कंपनी सीधे नियोजक को विक्रय है अथवा किसी मध्यस्थ के द्वारा। निर्वर्त प्रतिभूतियों का निवेशकों के बीच विनिमय होता है। इसमें कंपनी की कोई भूमिका नहीं होती। क्लियर? इसमें कोष बचतकर्ताओं से निवेशकों को जाता है, अर्थात प्राथमिक बाजार प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्ट पूंजी निर्माण को प्रोत्साहन देगा। यह शेयर की रोकड़ में परिवर्तनीयता यानी तरलता को बढ़ाती है, अर्थात द्वितीय बाजार परोक्ष रूप से पूंजी निर्माण को प्रोत्साहन देता है। ये हो गया अपना तीसरा। चौथा देखते हैं, प्राथमिक बाजार में प्रतिभूतियों का केवल क्रय होता है, इनको विक्रय नहीं किया जा सकता। समझिएगा, स्टॉक एक्सचेंज में प्रतिभूतियों का क्रय एवं विक्रय दोनों किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है कि प्राथमिक बाजार में जो प्रतिभूतियां हैं उनका केवल क्रय किया जा सकता है, ली जा सकती हैं, बेची नहीं जा सकती। स्टॉक एक्सचेंज में क्रय विक्रय आप दोनों कर लें। समझ गए प्राथमिक और द्वितीयक बाजार में महत्वपूर्ण अंतर। इन्हीं अंतरों से एक प्रश्न आ जाएगा दोस्तों, अच्छे से याद कर लीजिएगा। चलिए, स्कंद विपणी, स्टॉक एक्सचेंज, देखिए इसका hindi नाम जो होता है वह क्या होता है, स्कंद विपणी। स्कंद विपणी, आप लोग सोचेंगे यार ये तो नाम ही अलग आ गया, बहुत सारे लोग तो उसको पहली बार सुन रहे होंगे, है ना। और ये प्रबंधन में बहुत सारे लोग पढ़ा भी नहीं रहे हैं, और इसी से एक से दो प्रश्न तो आने ही हैं, है ना। चलिए, स्कंद विपणी का अर्थ, मीनिंग ऑफ स्टॉक एक्सचेंज। स्कंद का अर्थ है स्टॉक या प्रतिभूति तथा विपणी का अर्थ है क्रय विक्रय का बाजार। इस प्रकार स्कंद विपणी का अभिप्राय उस बाजार से है जहां प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय किया जाता है। प्रतिभूति के अंतर्गत अंश, ऋण पत्र, बॉन्ड्स, सरकारी प्रतिभूतियाँ आदि सम्मिलित हैं। जिस पूंजी बाजार में नई प्रतिभूतियाँ निर्गमन के समय प्रथम बार क्रय की जाती हैं उसे प्राथमिक बाजार तथा जिस पूंजी बाजार में पूर्व में निर्गमित प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय होते हैं उसको द्वितीयक बाजार कहते हैं। स्कंद विपणी का आशय इसी द्वितीयक बाजार से होता है। इसे प्रतिभूतियों का बाजार, सिक्योरिटी मार्केट भी कहते हैं। प्रतिभूति अनुबंध नियमन अधिनियम 1956 की धारा टू कोष्टक में तीन में स्कंद विपणी को निम्न प्रकार से परिभाषित किया गया है। प्रश्न यहाँ से आ जाएगा दोस्तों, प्रश्न ये बनेगा कि किस अधिनियम में, तो याद रखिएगा 1956 या 1956 की धारा दो में तीन के अंतर्गत स्कंद विपणी को इस प्रकार से परिभाषित किया गया है। इसको अच्छे से याद रख लीजिएगा दोस्तों। स्टॉक एक्सचेंज किसमें है? 1956 की धारा दो तीन में। क्लियर? चलिए, स्कंद विपणी की विशेषताएँ क्या हैं? स्कंद विपणी स्टॉक एक्सचेंज की विशेषताएँ क्या हैं? मैं बार बार स्कंद विपणी इसीलिए बोल रहा हूं दोस्तों, एक तो इसमें सामने लिखा हुआ है, दूसरी बात आपको याद भी हो जाए कि यही स्टॉक एक्सचेंज है। चलिए, स्कंद विपणी में ये क्या है? लेन देन, सूचीबद्ध प्रतिभूतियों का लेन देन। स्कंद विपणी में उन्हीं प्रतिभूतियों के क्रय विक्रय होते हैं जिनका सूचीयान स्कंद विपणी में हो चुका है, यानी कि जो पहले से उनमें सूचीबद्ध हों, ये याद रखें। दूसरा, प्रतिभूतियां यानी सिक्योरिटीज। स्कंद विपणी में उन अंशों, ऋण पत्रों, बॉन्ड्स आदि के क्रय विक्रय होंगे जो समामेलित कंपनी या अन्य निर्गमित संस्था, केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार, पोर्ट ट्रस्ट, जन निगम आदि के द्वारा निर्गमित किए गए हैं। तीसरा, संगठित बाजार। तीसरा क्या है दोस्तों? संगठित बाजार। स्कंद विपणी एक संगठित बाजार है जो एसोसिएशन, संगठन या व्यक्तियों के समूह के रूप में हो सकता है। याद रखिएगा, यह एक संगठित बाजार है। किस किस के रूप में हो सकता है दोस्तों? यह यह किस किस के रूप में हो सकता है? यह हो सकता है एसोसिएशन हो सकता है, संगठन तो वो है ही, और व्यक्तियों के समूह। क्लियर। 9 जुलाई 2007 को सेबी ने, अभी सेबी पर अपन आने वाले हैं, सेबी को समझेंगे ये कब आया, कैसा आया। 9 जुलाई 2007 को सेबी ने सुस्त कामकाज के कारण सौराष्ट्र स्टॉक एक्सचेंज राजकोट की मान्यता रद्द कर दी है, जिसके कारण अब सक्रिय स्टॉक एक्सचेंज की संख्या 24 से घटकर 23 हो गई है। ये बीच में इंपॉर्टेंट बात को याद रखिएगा, किसके काम को? सौराष्ट्र स्टॉक एक्सचेंज को। क्लियर। एक सौराष्ट्र किसको बोलते हैं दोस्तों? सौराष्ट्र गुजरात वाले क्षेत्र को कहा जाता है। एक शेयर बाजार के क्रियाकलाप, एक्टिविटीज ऑफ स्टॉक मार्केट, क्या क्या वो लोग करते हैं देखते हैं। प्रतिभूतियों का मूल्यन या भाव, एक शेयर बाजार में शेयर का मूल्य या भाव मांग एवं आपूर्ति के द्वारा निर्धारित होता है। एक शेयर बाजार सतत मूल्यन या मूल्य निर्धारण का एक प्रक्रम है जिसके माध्यम से प्रतिभूतियों के मूल्य निर्धारित होते हैं। इस प्रकार का मूल्यन क्रेता एवं विक्रेता दोनों को ही शीघ्रता से महत्वपूर्ण सूचनाएँ उपलब्ध कराता है। दूसरा आता है इक्विटी संप्रदाय का प्रसार। दूसरा क्या है? इक्विटी इक्विटी संप्रदाय का प्रसार। शेयर बाजार नए निर्गमों को विनियमित करके बेहतर व्यापार व्यवहारों तथा जनता को निवेश के बारे में शिक्षित करने हेतु उत्तम प्रभावी चरण उठाने के द्वारा विस्तृत शेयर स्वामित्व को सुनिश्चित करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका प्रदान कर सकता है। ये हो गया इसका दूसरा। तीसरे पे देखते हैं, विद्यमान प्रतिभूतियों को द्रवता एवं विनियोग उपलब्ध कराना। एक शेयर बाजार की आधारभूत क्रियाशीलता एक सातव्य बाजार तैयार करना है, जहां प्रतिभूतियां जो होंगी वह क्रय व विक्रय की जा सकें। यह निवेशकों का विनिवेश एवं पुनर्विनिवेश के अवसर को भी प्रदान करना है। यह बाजार पहले से ही विद्यमान प्रतिभूतियों को द्रवता एवं आसान विनियोग या नियोजन दोनों ही उपलब्ध कराता है। भारत में अब देखते हैं अपन शेयर बाजार का इतिहास। इससे भी प्रश्न आते हैं दोस्तों। वर्ष 1850 में history of stock market in India, वर्ष 1850 में, यहीं से बिल्कुल याद करते हुए चलिएगा। यदि नोट्स नहीं बना रहे हैं तो उनको बनाने लगिए दोस्तों, ठीक है। लोग ये सोच लेते हैं कि आप पीडीएफ मिल जाएगी तो नोट्स बनाने की क्या आवश्यकता है। आवश्यकता है भाई, यदि आप लोग नोट्स नहीं बनाएंगे और ऐसी पीडीएफ तो आप लोग चले जाएं टेलीग्राम पे, ना जाने कितनी पीडीएफ मिल जाएंगी भाई। यदि दिमाग में नहीं है, आपकी बुद्धि में नहीं है, तो फिर आप वहाँ पर क्वेश्चनों को कैसे सही करेंगे। इसलिए एक पीडीएफ दिमाग में भी बननी चाहिए। अब दिमाग में वो कैसे बनेगी, उसकी प्रथम सीढ़ी है कि आप अपने नोट्सों को स्वयं बनाने लगें। यदि आप खुद बनाने लगेंगे और उन्हीं को बार-बार पढ़ेंगे तो जो आपका दिमाग है, दिमाग की एक कंडीशन है दोस्तों, ये इसकी फितरत है, इसको खूबी कह लें कि वो जो पहले कर लेता है उसके बाद उसको करने में बहुत सरलता लगती है। आप किसी का पीडीएफ उठा के पढ़ेंगे तो आपको वो अलग लगेगा, लेकिन यदि आपने स्वयं लिखा हुआ है और फिर उसको पढ़ेंगे तो बहुत जल्दी याद हो जाता है। करके देखिएगा, है ना। चलिए, वर्ष 1850 में सर्वप्रथम कंपनी अधिनियम लाया गया, जिसके अंतर्गत सीमित देनदारियों तथा निगमित प्रतिभूतियों में निवेशकों की रुचि पैदा करने जैसी विशेषता उसके साथ में आई थी। ठीक है, 1850 में भारत में पहला स्टॉक एक्सचेंज शेयर बाजार वर्ष 1875 में बंबई या मुंबई नेटिव शेयर एवं स्टॉक ब्रोकर्स एसोसिएशन के रूप में स्थापित किया गया। ये याद रखना 1875।
वर्तमान में इसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई के नाम से जाना जाता है। क्लियर? इसका अनुगमन करते हुए अहमदाबाद में वर्ष अठारह सौ चौरानवे में, कलकत्ता वर्ष में उन, कलकत्ता में वर्ष 1908 में, मद्रास में 1937 में एक्सचेंजों का विकास हुआ। अब देखते हैं ये जितने भी सन है दोस्तों याद रखिएगा, पहला तो मत भूलिएगा 1875 में जो बंबई में हुआ। अब हम देखते हैं भारत का राष्ट्रीय शेयर बाजार। भारत का राष्ट्रीय शेयर बाजार ये क्या कहता है, इसमें देखते हैं इसमें कौन-कौन से प्रश्न निकलेंगे हमारे। सबसे पहले भारत का राष्ट्रीय शेयर बाजार बिल्कुल नया, बिल्कुल नया, अति अधुनातन एवं तकनीकी संचालित एक्सचेंज है। इसे वर्ष उन्नीस सौ बानवे में निगमित किया गया, जो भारत का राष्ट्रीय शेयर बाजार है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, याद रखिएगा। क्लियर। अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में शेयर बाजार के रूप में इसको मान्यता मिली। बानवे में तो निगमित किया और तिरानवे में मिल गई भाई सब मान्यता। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इसने कार्य करना किया है चालू, तो तीनों याद रखिएगा, जिसमें थोक ऋण बाजार सेगमेंट का व्यापार था। किसका? थोक ऋण बाजार का, यानी थोक का मतलब है इकट्ठे और ऋण बाजार। परिणामतः इसने वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे यानी नवंबर में इक्विटी के लिए व्यापार मंच की शुरुआत की थी। जून 2000 में विभिन्न व्युत्पादित प्रपत्रों के लिए भावी एवं वैकल्पिक सेगमेंट प्रारंभ किया। एनएसई, एनएसई ने राष्ट्रव्यापी पूर्णता, यही भारतीय जो राष्ट्रीय शेयर बाजार है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, इसी का एक तरीके से ये संक्षिप्त रूप है। स्वचालित स्क्रीन आधारित व्यापार प्रणाली की स्थापना की। राष्ट्रीय शेयर बाजार अग्रणी वित्तीय संस्थानों, बैंकों, बीमा कंपनियों तथा अन्य वित्तीय मध्यस्थ के द्वारा स्थापित किया गया था। यह व्यवसायिकों के द्वारा प्रबंधित किया जाता है जो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से एक्सचेंज पर व्यापार नहीं करते। क्या? जो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से एक्सचेंज पर व्यापार नहीं करते। ठीक। राष्ट्रीय शेयर बाजार के उद्देश्य देख लिए जाएं। सभी प्रकार की प्रतिभूति हेतु राष्ट्रव्यापी व्यापार सुविधा स्थापित कराना। दूसरा, एक औचित्यपूर्ण संचार नेटवर्क के द्वारा पूरे देश भर में निवेशकों की समान पहुंच सुनिश्चित करना। क्या करना? समान पहुंच सुनिश्चित करना। इलेक्ट्रॉनिक व्यापार प्रणाली का उपयोग करते हुए एक निष्पक्ष, सक्षमतापूर्ण तथा पारदर्शी प्रतिभूति बाजार उपलब्ध कराना। लघु भुगतान चक्र तथा बुक प्रविष्टि निपटान के योग्य बनाना। अंतरराष्ट्रीय ऊंचाइयों एवं मानकों को पूरा करना। दस वर्ष की समय सीमा के अंदर एनएसई उन उद्देश्यों को प्राप्त करने के योग्य हो गया है जिसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। यह भारतीय पूंजी बाजार के रूपांतरण में एक बदलाव अभिकर्ता के रूप में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। जिस राष्ट्रीय शेयर बाजार जिस उद्देश्य के लिए आया उसको इसने लगभग में प्राप्त कर लिया है। क्लियर। चलिए एक बार हम इसको और देख लेते हैं क्योंकि इससे प्रश्न आते हैं दोस्तों। सभी प्रकार की प्रतिभूतियों एवं राष्ट्रव्यापी व्यापार सुविधा उपलब्ध कराना पहला हो गया।
दूसरा क्या है, एक औचित्यपूर्ण संचार नेटवर्क के द्वारा पूरे देश भर में निवेशकों की समान पहुँच सुनिश्चित करना। इलेक्ट्रॉन व्यापार प्रणाली का उपयोग करते हुए एक निष्पक्ष, सक्षमतापूर्ण तथा पारदर्शी प्रतिभूति बाजार उपलब्ध कराना, लघु भुगतान चक्र तथा बुक प्रविष्टि निपटान के योग्य बनाना, अंतरराष्ट्रीय ऊंचाई एवं मानकों को पूरा करना। दस वर्ष की समय सीमा के अंदर एनएसई उन उद्देश्य को प्राप्त करने के योग्य हो गया जिसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। यह भारतीय पूंजी बाजार के रूपांतरण में एक बदलाव अभिकर्ता के रूप में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। चलिए, राष्ट्रीय शेयर बाजार के बाजार खंड, सबसे पहला है थोक विक्रय ऋण बाजार खंड, होलसेल डेप्ट मार्केट सेगमेंट। यह खंड व्यापक दायरे की स्थिर आय प्रतिभूतियों के लिए एक व्यापार मंच प्रदान करता है, जिसके अंतर्गत केंद्रीय सरकार की प्रतिभूतियां, राजकोषीय बिल, राज्य विकास ऋण, सार्वजनिक क्षेत्र के निगमों के द्वारा जारी बंध, जारी बंध। चलिए शुरुआत से देखते हैं इसको। यह खंड व्यापक दायरे की, एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, यह खंड व्यापक दायरे की स्थिर आय प्रतिभूतियों के लिए एक व्यापार मंच प्रदान करता है, ये पहली बात हो गई। इसके अंतर्गत केंद्रीय सरकार की प्रतिभूतियां, राजकोषीय बिल, राज्य विकास ऋण, सार्वजनिक क्षेत्र के निगमों के द्वारा जारी बंध पत्र, अस्थायी चल पूंजी दर बंध पत्र, शून्य कूपन बंध पत्र, सूचकांक बॉन्ड, वाणिज्यिक पत्र, बचत प्रमाण पत्र, निगमों के ऋण पत्र तथा म्यूचुअल फंड आते हैं। पूंजी बाजार खंड, एनएसई का पूंजी बाजार खंड इक्विटी, अधिमान, ऋण पत्र, एक्सचेंज व्यापार फंड के साथ साथ फुटकर सरकारी प्रतिभूतियों के लिए सक्षम एवं पारदर्शी मंच को उपलब्ध कराता है। बीएसई पूर्व में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड, पूर्व में Bombay stock exchange limited BSE, देख लीजिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, वर्ष 1875 में स्थापित हुआ। एशिया का प्रथम स्टॉक एक्सचेंज है, ये भी याद रखिए। इसे प्रतिभूति संविदा विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन अभी पढ़ा पन्ने के अंतर्गत स्थायी मान्यता दी गई। पूंजी प्राप्त करने हेतु एक मंच उपलब्ध कराकर यह निगमित क्षेत्र की समृद्धि में योगदान करता है। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, ये आ गया भैया सेबी में बार बार बोल रहा था, securities and exchange board of India, ठीक है, इसको समझते हैं। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी की स्थापना भारत सरकार के द्वारा 12 अप्रैल 1988 को एक अंतरिम प्रशासनिक निकाय के रूप में की गई थी, जो प्रतिभूति बाजार के क्रमबद्ध यानी नियमित एवं स्वास्थ्य वृद्धि तथा निवेशकों की संरक्षा को बढ़ावा प्रदान करे। इसलिए इसकी स्थापना की गई। ये याद रखिएगा कब की गई, 12 अप्रैल, 12 अप्रैल 1988, 1988 को, ठीक है। यह भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के अधीन संपूर्ण प्रशासकीय नियंत्रण में कार्यरत था। 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को सेबी को एक ऑर्डिनेंस अध्यादेश के द्वारा वैधानिक निकाय का दर्जा दिया गया। बाद में यह शासनादेश या अध्यादेश से हटाकर संसद के अधिनियम के रूप में भारतीय प्रत्याभूति एवं विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में बदला। क्या बदल गया? भारतीय प्रत्याभूति एवं विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में बदला। इसको याद रखिएगा, अठासी में आता है। 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को एक अध्यादेश के द्वारा इसको वैधानिक निकाय प्राप्त हो गया, यानी जब ये आया था तब यह वैधानिक नहीं था। क्लियर? सेबी की भूमिका और उद्देश्य क्या करता है सेबी? सेबी का मूल उद्देश्य, सेबी अपन इसको शॉर्ट फॉर्म में बोल रहे हैं, है ना। चलिए, जो प्रतिभूति बाजारों के माध्यम से संसाधनों को नियोजन एवं सक्षम गतिशीलता को सुसाध्य बनाए। इसके साथ ही इसका उद्देश्य है प्रतिस्पर्धा के उत्प्रेरित करना तथा नवाचारों को प्रोत्साहित करना। इस पर्यावरण के अंतर्गत नियम एवं विनियम, संस्थान एवं उनके अंतर संबंध, प्रपत्र, व्यवहार, बाह्य संरचना एवं नीतिगत ढांचा आदि सम्मिलित हैं। सेबी के उद्देश्य देख लिए जाते हैं। ऑब्जेक्टिव ऑफ सेबी। सेबी के उद्देश्य निवेशकों के हितों को संरक्षित करना है तथा उनके विकास को प्रोत्साहित करना तथा प्रतिभूति बाजार का को विनियमित करना है। इन्हें निम्नलिखित रूप से स्पष्ट किया जा सकता है। पहला, शेयर बाजार तथा प्रतिभूति उद्योग को विनियमित करना ताकि क्रमबद्ध ढंग से उनकी क्रियाशीलता को प्रोत्साहन मिले। दूसरा, मध्यस्थ जैसे कि दलाल, मर्चेंट, बैंकर्स आदि के द्वारा एक आचार संहिता एवं निष्पक्ष व्यवहार को उन्हें प्रतियोगी रूप में मिले। देखिए, अब आते हैं सेबी के कार्य। यहाँ से पीछे वाला नहीं था। उन्हें प्रतियोगी में एक तरीके से देखा जाए तो देखिए समझिए, मध्यस्थ जैसे कि दलाल ब्रोकर्स हो गए, मर्चेंट श्रेष्ठी हो गए, बैंकर्स आदि के द्वारा एक आचार संहिता एवं निष्पक्ष व्यवहार को एवं प्रतियोगी जो भी हैं उनको संरक्षण प्रदान किया जा सके। क्लियर? चलिए, सेबी के कार्य। भारत में प्रतिभूति बाजार की उभरती प्रकृति को ध्यान में रखते हुए सेबी को विनियमन तथा प्रतिभूति बाजार का विकास दोनों कार्य की सुपुर्दगी दी गई है। क्या क्या दिया गया है? सेबी को विनियमन तथा प्रतिभूति बाजार के विकास दोनों कार्य की सुपुर्दगी दी गई है। सेबी के कार्य को निकासी उसके उद्देश्य से होती है, इसलिए कह सकते हैं कि इसमें तीन प्रकार के कार्य हैं। सुरक्षात्मक, अब भी अब भी अपन ने यहाँ देखा, लास्ट में देखो उनको प्रदान किया संरक्षण, समझना। दूसरा नियमन करता, यह नियम भी बनाएगा। तीसरा विकासपूर्ण, इनमें से कुछ इस प्रकार से हैं।
चलिए दोस्तों, अब अपन समझते हैं विपणन एवं प्रबंध को। ये जो तीन है ये सेबी के कार्य हैं, समझ रहे हैं ना भाई आप। एक तो सुरक्षात्मक, सुरक्षा देना, नियमन करना, उनमें नियम बनाना कि भैया कैसा क्या चल रहा है, और फिर है विकासपूर्ण, इनमें से कुछ इसी प्रकार से है। क्लियर। अब समझते हैं विपणन एवं प्रबंध। अभी तक अपन लोगों ने किसको देख लिया, चीजों को, क्या था व्यापार, क्या था मार्केट, ये सब। अब वहाँ से ये समझ लेने के बाद अब अपन इसको प्रबंध से जोड़ते हैं, marketing and management. Clear. विपणन में आप ये मत समझना कि खाली marketing ही आएगा, व्यवसायिक वित्त, ये सभी चीजें इसमें जुड़ने लगेंगी, समझना। चलिए चलिए अब इसको आप पढ़ के ही समझेंगे। सबसे पहले विपणन यानी marketing. विपणन को विपणन को उन व्यवसायिक क्रियाओं का निष्पादन माना जाता है जिनके कारण वस्तु एवं सेवाएँ उत्पादक से उपभोक्ता तक पहुँचती हैं। ठीक, उत्पादक का रूपांकन अथवा व्यापार, पैकेजिंग, भंडारण, पैकेजिंग पे बहुत प्रश्न आते हैं दोस्तों, परिवहन, ब्रांडिंग पे आएँगे, विक्रय, विज्ञापन एवं मूल्य निर्धारण, इन समस्या इन समस्त समस्त क्रियाओं को विपणन क्रिया कहते हैं। ये समस्त है, इन समस्त क्रियाओं को विपणन की क्रिया कहते हैं। विपणन, marketing, marketing तो आप लोग जानते ही होंगे। मैं इसीलिए कह रहा था कि दोस्तों इसकी जो टर्म्स और कंडीशन है, अब बस बीच में मैं एक आध दिन उनको लेके आने वाला हूँ। जो शब्द हैं उन शब्दों को आप लोग देख लीजिएगा, उन शब्दों से ये होगा कि आप लोगों को ये जो सामान्य प्रबंधन है और अच्छे से समझ में आने लगेगा। जो hindi के शब्द हैं जो हम लोगों ने नहीं सुन रखे हैं या पहली बार सुन रहे हैं तो हम सोचते हैं ये क्या है। अब स्टॉक एक्सचेंज कितने लोगों ने सुन रखा होगा, कितने लोग इनमें अगर देखा जाए तो अपने पैसे भी निवेश वगैरह करते होंगे, जो देख रहे हैं वो लोग, उन लोगों ने भी कर रखा होगा, पर जब उसका नाम देखा hindi तो समझ में आया अरे यार ये तो ये है। इसी प्रकार से कुछ शब्द हैं ऐसे, लगभग में 200 शब्द हैं दोस्तों। हो सकता है कल ही मैं उनको लेके आ जाऊँ क्योंकि समय अब बिल्कुल नज़दीक आ चुका है, है ना, कल मैं लेके आऊँगा उनको। चलिए विपणन अब अपन देखते हैं, एक बार और पढ़ते हैं इसके लिए। विपणन को उन व्यवसायिक क्रियाओं का निष्पादन माना जाता है जिनके कारण वस्तु एवं सेवाएँ उत्पादकता, उत्पादक से उपभोक्ता तक, किससे? उत्पादक से, इस लाइन को समझें, उत्पादक से उपभोक्ता, यानी कि मैं उपभोक्ता हूं, उत्पादक जहां से वह उत्पन्न हुई है तक पहुंचाती हैं। बिल्कुल। उत्पाद का रूपांकन तथा व्यापार, पैकेजिंग, भंडारण, परिवहन, ब्रांडिंग, विक्रय, विज्ञापन एवं मूल्य निर्धारण, इन सभी क्रियाओं को ही विपणन की क्रिया कहा जाता है। होता क्या है, उदाहरण से समझते हैं दोस्तों। हमने देखा कि भैया एक सॉस की बोतल है, है ना, सॉस। अब ये क्या हुआ, सबसे पहले तो ये कहीं पर उत्पादित होगी, तो भैया सबसे पहले इसका उत्पादन हो गया, यहाँ पर ये उत्पादन होती है। अब ये, और यहाँ पे मैं हूँ उपभोक्ता, अब ये मेरे पास में कैसे पहुंचेगी, देखिए जब ये मेरे पास में पहुंचेगी तो उसके पहले पहले तक इसमें क्या होगा, सबसे पहले उत्पाद का रूपांकन, रूपांकन यानी कि इसका रूप होगा कुछ ऐसा तो है नहीं है कि भाई सॉस को हम सीधा जाएंगे किसी पन्नी में दे देंगे, है ना। आता तो वो उसमें भी है, पॉलीथिन में भी आता है, पर उसके लिए एक विशेष तरीके की पन्नी होगी, विशेष तरीके की बॉटल होगी, है ना। फिर उसके बाद पैकेजिंग और भंडारण, हम उसकी पैकिंग भी करेंगे, जो यहाँ के व्यक्ति होंगे वो उस बोतल की पैकिंग भी करेंगे, उसकी पैकिंग भी करेंगे ताकि ये भी सुनिश्चित करेंगे कि कहीं ऐसा ना हो ये ख़राब ना हो। पैकिंग के बाद एक तरीके के हम देखेंगे कि उनके भंडारण के लिए कोई व्यवस्था होगी, कोई घर होगा, वहाँ पर ये सब रखी होंगी। अब उसको यहाँ तक पहुँचने के लिए परिवहन भी तो चाहिए, चाहिए परिवहन की नहीं चाहिए, ये बना दिए अपन ने गाड़ी, परिवहन भी चाहिए। अब उसको विक्रय किया जाएगा। अब विक्रय जब हम करने लगे या विक्रय करने से पूर्व हमें उसको ज़्यादा बेचना है, उद्देश्य तो यही है संगठन का या प्रबंधन का। अगर marketing में देखें कि भाई हमारा जो उत्पाद है वह ज़्यादा से ज़्यादा बिके, तो उसके लिए हम विज्ञापन करेंगे, बड़े-बड़े बोर्ड बैनर लगाएंगे, पोस्टर लगाएंगे, लोगों के पास तक पहुंचाएंगे। अब आजकल तो विज्ञापन आप जानते हो खुद ही यूट्यूब के माध्यम से ही हो रहा है या जितनी भी सोशल साइटें हैं उन्हीं के माध्यम से हो रहा है, है ना। तो विज्ञापन एवं मूल्य निर्धारण, इन समस्त क्रियाओं को ही विपणन क्रिया कहते हैं। आप लोगों को इस उदाहरण से लगभग में समझ में आ गया होगा। चलिए, विपणन <clears throat> प्रबंध सामान्य प्रबंध की वह शाखा है जो संस्था की विपणन योग्यताओं, साधनों, क्षमताओं एवं बाजार अवसरों के मध्य हितकारी समायोजन, संतुलन तथा सामंजस्य स्थापित करने का कार्य करती है। बिल्कुल। विपणन एवं विक्रय, आप समझिए, विपणन में बहुत बड़ी संख्या में विभिन्न क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनके संबंध उन उत्पादों के नियोजन, मूल्य निर्धारण, प्रवर्तन एवं वितरण से हैं जो ग्राहकों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। दूसरी ओर विक्रय का कार्य विक्रय कला, विज्ञापन एवं प्रचार तथा लघु अवधि प्रलोभन के माध्यम से वस्तु एवं सेवाओं के प्रवर्तन तक सीमित है। इससे उत्पाद का स्वामित्व विक्रेता से क्रेता को हस्तांतरित हो जाता है। दूसरे शब्दों में उत्पाद के बदले में रोकड़ प्राप्त हो जाती है। क्या हो जाती है? रोकड़ प्राप्त हो जाती है। विपणन प्रबंध दर्शन, बाजार से विनिमय के इच्छित परिणाम प्राप्त करने के लिए यह निर्णय लेना महत्वपूर्ण है। विपणन प्रबंध दर्शन, समझिए क्या है विपणन प्रबंध दर्शन। बाजार से विनिमय के इच्छित परिणाम प्राप्त करने के लिए यह निर्णय लेना महत्वपूर्ण है कि किसी संगठन के विपणन संबंधी कार्य को कौन सा दर्शन अथवा विचारधारा दिशा प्रदान करे। जिस दर्शन अथवा अवधारणा को अपनाना है उसकी समझ का बहुत महत्व है, क्योंकि यह संगठन के उद्देश्य को प्राप्त करने में विभिन्न तत्वों पर बल दे, देने अथवा महत्व देने का निर्धारण करता है। विपणन की अवधारणा अथवा दर्शन का विकास एक लंबे समय में हुआ है। विपणन की अवधारणा, विपणन मुखी का अर्थ है बाजार में किसी भी संगठन की सफलता की कुंजी उपभोक्ताओं को आवश्यकता की संतुष्टि है। विपणन की अवधारणा क्या है दोस्तों? विपणन मुखी का अर्थ है, या विपणन का ही आप टोटल अर्थ देख लें इसका। बाजार में किसी भी संगठन की सफलता की जो कुंजी है उपभोक्ताओं की आवश्यकता की संतुष्टि है। दोस्तों ये प्रश्न आता है बार बार, याद रखिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा जोर दिया है कि ये प्रश्न आता है कि विपणन की मुख्य अवधारणा क्या है, बता देंगे आप, या विपणन का मुख्य उद्देश्य क्या है, उपभोक्ता की आवश्यकता की संतुष्टि। मैंने यदि वह सॉस की बोतल ली और मेरे को मज़ा नहीं आया और मैंने ये उसमें देख के एक तरीके से देख दिया, तो रेटिंग जो आती है, रेटिंग में मैंने उसमें फाइव रेटिंग की जगह एक रेटिंग दे दी और नीचे एक हल्का सा कमेंट डाल दिया। क्या कमेंट डाल दिया कि भैया ये मज़ेदार नहीं है, बस। अब ऐसा ही मेरे जैसे अगर हज़ार आदमियों ने कर दिया तो उसकी जो बिक्री है वह कम हो जाती है, याद रखिएगा। ये तो मैंने आपको सोशल साइट पे बता दिया, इसके अलावा भी यदि आप बाहर भी हैं, आपको पसंद नहीं है तो वो चीज़ ज़्यादा फिर बिकती नहीं है। तो उपभोक्ताओं की आवश्यकता की संतुष्टि सबसे महत्वपूर्ण है। यदि ये संतुष्ट हो जाएगा तो भाई और लेगा और लेगा ना, बस समझिए। अब अब आगे चलते हैं। इसमें यह माना जाता है कि दीर्घ अवधि में कोई भी संगठन, दीर्घ अवधि में कोई भी संगठन यदि अपने अधिकतम लाभ के उद्देश्य को प्राप्त करना चाहता है तो उसे अपने वर्तमान तथा संभावित क्रेताओं की आवश्यकताओं की पहचान कर उनकी प्रभावी रूप से संतुष्टि करनी होगी। किसी भी फर्म में सभी निर्णय ग्राहकों के ध्यान में रखकर लिए जाते हैं। दूसरे शब्दों में, संगठन में सभी निर्णयों का केंद्र बिंदु ग्राहक की संतुष्टि ही होता है। विपणन के कार्य, वर्क ऑफ marketing. विपणन का संबंध वस्तु एवं सेवाओं के उत्पादक तथा उपभोक्ता अथवा उपयोगकर्ता के बीच इस प्रकार से विनिमय से है, जो उपभोक्ताओं की आवश्यकताओं की अधिकतम संतुष्टि प्रदान करता है। विपणन के कार्य के रूप में इसकी अनेक क्रियाएँ हैं जिनका वर्णन नीचे किया गया है। विपणन के क्या हैं कार्य, अब देखते हैं भैया। पहला, बाजार संबंधी सूचना एकत्रित करना तथा उसका विश्लेषण करना। क्या है? बाजार संबंधी सूचना को एकत्रित करना और उसका विश्लेषण करना। एक विपणनकर्ता के महत्वपूर्ण कार्यों में एक कार्य है बाजार संबंधी सूचना एकत्रित करना और उसका विश्लेषण करना। क्या चल रहा है, बाजार उठान पे है कि डाउन है, मंदी नहीं है, तेजी आ रही है। ग्राहकों की आवश्यकताओं की पहचान करना और वस्तु एवं सेवाओं के सफल विपणन के लिए विभिन्न निर्णय लेना आवश्यक है। संगठन के अवसर एवं कठिनाइयों तथा उसकी सुदृढ़ता एवं कमजोरियों का विश्लेषण करना तथा यह निर्णय लेना कि किन अवसरों का लाभ उठाने के लिए कार्य किया जाए, यह अधिक महत्वपूर्ण है। दूसरा क्या है दोस्तों? दूसरा है एक तरीके से ब्रांडिंग। अधिकांश उपभोक्ता अधिकांश उपभोक्ता उत्पादों के विपणन के लिए एक महत्वपूर्ण निर्णय यह लिया जाता है कि क्या उत्पाद को इस वर्ग विशेष के नाम, उत्पाद किसी वर्ग का है जैसे पंखे, पेन आदि से बेचा जाए अथवा इनकी बिक्री ब्रांड के ब्रांड के नाम से की जाए।
ब्रांड का नाम उत्पाद को अन्य उत्पादों से भिन्न बनाता है, जो किसी फर्म के उत्पाद को प्रतियोगी के उत्पाद से अंतर का आधार बन जाता है, जिससे उत्पाद के लिए उपभोक्ता का लगाव उत्पन्न होता है तथा इससे बिक्री संवर्धन में सहायता भी मिलती है। इससे बिक्री संवर्धन में सहायता मिलती है। तीसरा कौन सा है दोस्तों? विपणन नियोजन। तीसरा कौन सा है? विपणन नियोजन। संगठन के विपणन उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए एक विपणनकर्ता का एक और महत्वपूर्ण कार्य अथवा क्षेत्र उचित विपणन योजना का विकास करना है। उचित विपणन योजना का विकास करना है। चौथा आता है दोस्तों संवर्धन। क्या है संवर्धन? वस्तु एवं सेवाओं के संवर्धन में उपभोक्ताओं को फर्म के उत्पाद एवं उसकी विशेषताओं के संबंध में सूचना देना तथा उन्हें इन उत्पाद को क्रय करने के लिए प्रेरित करना सम्मिलित होता है। बिक्री प्रवर्तन की चार महत्वपूर्ण पद्धतियाँ हैं: विज्ञापन, व्यक्तिगत विक्रय, प्रचार एवं विक्रय संवर्धन। कौन कौन सी हैं चार महत्वपूर्ण पद्धतियाँ? एक तो विज्ञापन हो गया, व्यक्तिगत विक्रय भी हो गया, प्रचार हो गया और विक्रय संवर्धन। वस्तु एवं सेवाओं के प्रवर्तन के संबंध में विपणनकर्ता को कई महत्वपूर्ण निर्णय लेने होते हैं, जैसे प्रवर्तन बजट, प्रवर्तन मिश्र आदि। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। विपणन प्रबंध दर्शन में अंतर देख लिया जाए। देखिए अब तीनों चीजों में विपणन, चारों चीजों में विपणन, प्रबंध, दर्शन। प्रा, प्रारंभ बिंदु उत्पादन अवधारणा में अगर देखा जाए तो देखिए यहाँ समझिएगा, ये इन्होंने अवधारणाएँ लिखी हुई हैं। उत्पादन अवधारणा, उत्पाद अवधारणा, विक्रय अवधारणा, विपणन अवधारणा और समाज अवधारणा। किस किस के आधार पर है? प्रारंभिक बिंदु, मुख्य केंद्र बिंदु, साधन और समाप्ति। तो जब हम प्रारंभिक बिंदु की बात करेंगे तो सभी कहाँ से होंगे? उत्पादन कारखाने से, उत्पाद कारखाना, विक्रय कारखाना, विपणन बाजार और समाज बाजार और समाज। अब देखते हैं दूसरे नंबर पे मुख्य केंद्र बिंदु, उत्पाद की मात्रा, उत्पाद का स्वरूप। इसमें क्या आएगा अवधारणा में? उत्पाद की गुणवत्ता और उसका निष्पादन। अब विक्रय की अवधारणा में क्या आएगा? उत्पाद में वृद्धि। और विपणन की अवधारणा में क्या आएगा? उपभोक्ता की, ठीक है। और समाज अवधारणा में क्या आएगा? उपभोक्ता की आवश्यकताएँ तथा समाज कल्याण। क्लियर। साधन में देखते हैं तीसरे नंबर वाले पे उत्पाद की उपलब्धता एवं क्रय क्षमता देखेंगे हम। क्या देखेंगे? उत्पाद की उपलब्धता और क्रय क्षमता। इसमें क्या देखेंगे? उत्पाद में सुधार। विक्रय वाले में हम क्या देखेंगे? विक्रय एवं विक्रय प्रवर्तन। विपणन वाले में क्या देखेंगे? एकीकृत विपणन होगा। और समाज अवधारणा में क्या होगा? उसमें भी एकीकृत विपणन।
समाप्ति पे देखते हैं, समाप्ति पे क्या होगा? उत्पादन की मात्रा द्वारा लाभ अर्जन। उत्पाद अवधारणा में क्या होगा? उत्पाद की गुणवत्ता से लाभ प्राप्ति। विक्रय की मात्रा में क्या होगा? विक्रय अवधारणा में विक्रय की मात्रा से लाभ प्राप्ति, है ना। उत्पाद की गुणवत्ता से लाभ प्राप्ति, यहाँ विक्रय की मात्रा से लाभ प्राप्ति। और विपणन अवधारणा में क्या होगा? ग्राहक की संतुष्टि से लाभ प्राप्ति भाई, क्लियर। और समाज अवधारणा में उपभोक्ता संतुष्टि एवं कल्याण से लाभ की प्राप्ति। पूरा अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये कहाँ से कैसा क्या होगा। विपणन की कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण एक तरीके से देखा जाए तो विशेषताएं भी हैं और यह इतना ज़्यादा उपयोगी भी है। चलिए, विपणन मिश्रण, marketing मिक्स, अब ये क्या है समझते हैं। विपणन मिश्र एवं अर्थ एवं उसकी परिभाषाएं। सबसे पहले तो हम उसके अर्थ को और परिभाषाओं को देखते हैं। चलिए, वस्तुतः विपणन मिश्रण विपणन व्यूह रचना का एक महत्वपूर्ण अंग है, जिसमें बाजार के लक्ष्य निर्धारित करने तथा विपणन मिश्रण का संयोजन करने पर बल दिया जाता है। ठीक है। दूसरा है विपणन मिश्रण के तत्व। विपणन मिश्र विभिन्न दरों से मिलकर बनता है, जिनको मुख्यतः चार वर्गों में विभक्त किया गया है, जो इस प्रकार हैं: उत्पाद, मूल्य, स्थान एवं प्रवर्तन। क्या क्या है? उत्पाद, दूसरा है मूल्य, तीसरा है स्थान और चौथा है प्रवर्तन। उत्पाद क्या है? प्रोडक्ट। वस्तु का अर्थ वस्तु की भौतिकता से नहीं वरन उसकी उपयोगिता से भी है, जो मनोवैज्ञानिक संतुष्टि देती है। कितनी अच्छी लाइन है दोस्तों। उत्पाद क्या है समझिए। वस्तु का अर्थ वस्तु की भौतिकता से नहीं वरन उसकी उपयोगिता से है, जो मनोवैज्ञानिक संतुष्टि देती है। क्लियर। उत्पाद का अर्थ है, उत्पाद किसको कहेंगे? वस्तु, सेवाएं, सेवाएं भी आती हैं दोस्तों, अथवा अन्य कोई पदार्थ जिसका मूल्य है, जिन्हें बाजार में बिक्री के लिए प्रस्तावित किया जाता है, उन्हीं को हम उत्पाद कहेंगे। कुछ भी हो सकता है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ उसको वस्तु समझें, पानी की बोतल ही समझें, सेवाएं भी हो सकती हैं। सेवाएं नहीं देते, आपने देखा होगा डॉक्टर अपनी सेवाएं दे रहे हैं या बस सर्विस वाले अपनी सेवाएं दे रहे हैं, तो वह सभी एक तरीके से उत्पाद हैं। दूसरा आता है मूल्य। ये क्या है? मूल्य को समझिए। मूल्य वह राशि है, वह राशि है जो ग्राहक उत्पाद को प्राप्त करने के लिए जिसका भुगतान करना चाहते हैं। क्लियर। अधिकांश उत्पादों की मांग की मात्रा को उसका मूल्य प्रभावित करता है। विपणनकर्ताओं के न केवल मूल्य निर्धारण के उद्देश्य के संबंध में निर्णय लेना होता है, जो विपणनकर्ता होंगे, बल्कि मूल्य निर्धारक तत्वों का विश्लेषण कर फर्म के उत्पादों का मूल्य भी निर्धारित करना होता है। मूल्य क्या है? मैं जैसे कि उपभोक्ता हूं, मैं किसी भी वस्तु का के लिए खरीदने के लिए कोई कीमत दूँगा, कीमत दूँगा ना, उस कीमत को ही मूल्य कहा जाता है, है ना। मैं का मतलब यहाँ मैं ग्राहक से जुड़ रहा हूँ क्योंकि मैं अभी फिलहाल में ग्राहक हूँ। क्लियर? इसको समझाने के लिए मैं कुछ पल के लिए ग्राहक बन गया। तब क्या होगा, ग्राहक उत्पाद को प्राप्त करने के लिए जिसका भुगतान कर दे तो वही हो गया मूल्य। क्लियर? अब उसको क्या कह रहा है आगे, वो कह रहा है कि अधिकांश उत्पाद के मांग की मात्रा को उसका मूल्य प्रभावित करता है। बिल्कुल, यदि मान लीजिए मूल्य ज़्यादा है, मैं ग्राहक हूँ चूंकि मैं ले रहा हूँ तो मूल्य ज़्यादा है, अब मेरी उतनी वैल्यू नहीं है कि मैं उसको खरीद पाऊँ तो नहीं खरीद पाऊँगा। क्लियर? ये लाइन क्लियर हुई। दूसरी देखिए, विपणनकर्ताओं के न केवल मूल्य निर्धारण के उद्देश्य के संबंध में निर्णय लेना होता है, बल्कि मूल्य निर्धारक तत्वों का विश्लेषण कर फर्म के उत्पादों का मूल्य भी निर्धारित करना होता है। अब चूंकि जब उसका मूल्य ज़्यादा है और मैं नहीं ले रहा हूं, तो जो विपणनकर्ता होंगे, जो ऊपर बैठे होंगे उस सामान को बेचने वाले, वो लोग देखेंगे, ध्यान देंगे कि जो मार्केट में है हमारा सामान नहीं बिक रहा, तो उनने देखा कि यार इसकी कीमत ज़्यादा है, तो वो विश्लेषण करेंगे दोस्तों, वो विश्लेषण करेंगे कि देखेंगे कि यदि इसका मूल्य थोड़ा कम कर दिया जाए, लेकिन वह उसका मूल्य उतना भी तो कम नहीं कर सकते जितना उन्होंने स्वयं लगाया है। तो यही जो विश्लेषण करना होता है, यही जो विश्लेषण है, तो इसमें बताया गया है कि वो लोग इसका विश्लेषण, तो वो उतनी ही कीमत उसकी रखेंगे कि जितना उनको घाटा ना हो जाए। क्लियर? चलिए अब तीसरा आता है स्थान, बहुत महत्वपूर्ण है। स्थान अर्थात वस्तुओं का वितरण, वस्तुओं के वस्तुओं के वितरण में निर्दिष्ट उपभोक्ताओं के फर्म के उत्पादों को उपलब्ध कराने की क्रियाएं सम्मिलित हैं। इस संबंध में जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं उनमें उपभोक्ता तक पहुंचने के लिए वितरक अथवा मध्यस्थ का चयन, मध्यस्थों को छूट, प्रवर्तन अभियान आदि के द्वारा समर्थन प्रदान करना सम्मिलित है। इसके बदले में मध्यस्थ फर्म के उत्पादों का संग्रह करते हैं, उन्हें संभावित ग्राहकों को दिखाते हैं, ग्राहकों से मूल्य तय कराते हैं, विक्रय को अंतिम रूप प्रदान करते हैं तथा बिक्री पश्चात की सेवाएं भी प्रदान करते हैं। अन्य क्षेत्र जिनके संबंध में निर्णय लिए जाते हैं उनमें स्टॉक का प्रबंधन, संग्रहण एवं भंडारण तथा वस्तुओं का उनके उत्पादन के स्थान से उपभोक्ता के स्थान को ले जाना आदि शामिल है। क्लियर? अब देखते हैं प्रवर्तन, चौथा, ये क्या है? वस्तु एवं सेवाओं के प्रवर्तन में जो क्रियाएं सम्मिलित हैं उनमें उत्पाद की उपलब्धता, रंग रूप, गुण आदि को लक्षित उपभोक्ता के समक्ष रखना तथा उसे इसके क्रय के लिए प्रोत्साहित करना शामिल है। प्रवर्तन का मतलब क्या होता है दोस्तों? यदि हम किसी चीज के प्रवर्तन की बात करें तो एक तरीके से मेन सामान तो उसके अंदर है, लेकिन उसके प्रवर्तन में उसके रंग रूप को चेंज करेंगे, उसको थोड़ा अट्रैक्टिव बनाएंगे और जो ग्राहक है उसकी संतुष्टि के लिए ये सब किया जाता है। तो यही होता है एक तरीके से प्रवर्तन।
ग्राहक को प्रोत्साहित भी कर देना एकदम से कि अरे यार ये सामान लेना चाहिए, समझ रहे हैं ना। अब देखिए, अधिकांश विपणन संगठन कई प्रकार की बिक्री प्रवर्तन क्रियाएं करते हैं तथा इस पर भारी राशि भी व्यय करते हैं। इसके कई माध्यम हैं, जैसे विज्ञापन करेंगे, आपको दिखाएंगे, विज्ञापन आप लोगों ने देखा होगा, है ना, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, फेना ही लेना, इस तरीके के। व्यक्तिगत विक्रय एवं बिक्री संवर्धन की विधियां, मूल्य में कटौती, तुरंत बोल देंगे आपसे कि भैया ये निरमा यदि आप लेते हैं तो आपके लिए दस परसेंट ऑफ है, और यह जो ऑफर है सीमित समय के लिए है। या अभी महाशिवरात्रि आई थी, महाशिवरात्रि पर पचास परसेंट ऑफ, बहुत सारे आप लोगों ने देखे होंगे ना यूट्यूब पर, बहुत सारे टीचर हैं जिन्होंने पचास परसेंट ऑफ चला रखा है, किसी भी समय वो पचास परसेंट ऑफ कर देते हैं। लेकिन आप लोग समझिएगा, उनको इससे फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, है ना। आप लोगों को लगता आपको भी इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ये भी याद रखिएगा, दोनों जनों को फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उन्होंने जैसे ऑफ कर दिया तो मान लीजिए कितना ऑफ करेंगे, मान लीजिए चार सौ निन्यानवे में उन्होंने बीस परसेंट कर दिया, आपके लिए भी कोई चार सौ निन्यानवे ज़्यादा नहीं है, आप दे सकते हैं उनके लिए, और उनके लिए कोई समस्या नहीं है क्योंकि आपके जैसे बहुत सारे लोग और उनकी कोई संख्या भी सीमित नहीं है, वो लोग आ जाते हैं इस तरीके के। अब देखिए, मुफ्त नमूने, मुफ्त नमूने दिए जाएंगे भैया, यदि आप लोग इस एक तरीके से दैनिक भास्कर हो गया या कोई भी वो हो गया, जैसे कि अपन कहते हैं एक तरीके से कह सकते हैं कि कोई भी समाचार पत्र हो गया, इसको आप लोग अक्सर देखते हो कि इसके साथ में बाल्टी आपको फ्री मिलेगी, है ना, तो बाल्टी फ्री मिल, तो ये इस तरीके के मुफ्त नमूने मिल जाते हैं। उपर्युक्त क्षेत्र में प्रत्येक के संबंध में कई निर्णय लिए जाते हैं। इस तरीके का काम होता है प्रवर्तन में, समझिएगा, ये प्रवर्तन के लिए मैं इतना समझा रहा हूं दोस्तों, नहीं तो आगे निकल जाता, समझना। उदाहरण के लिए विज्ञापन के लिए संदेश, मध्य जैसे समाचार पत्र, पत्रिकाएं आदि, ग्राहकों की शिकायत आदि को तय करना होता है। ये भी याद रखिएगा, प्रवर्तन में ग्राहकों की जो शिकायतें हैं उनको भी तय करना होता है। क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं। उत्पाद, प्रोडक्ट, ये क्या है? ग्राहक की दृष्टि से देखें तो, ग्राहक की दृष्टि से देखें तो उत्पाद अनेक उपयोगिताओं का समूह है जिसका क्रय उसकी कुछ आवश्यकताओं की संतुष्टि की क्षमता के कारण किया जाता है। एक क्रेता किसी वस्तु अथवा सेवा का क्रय इसलिए करता है क्योंकि यह उसके लिए उपयोगी है अथवा उसे यह कुछ लाभ पहुंचाता है। किसी उत्पाद के क्रय से ग्राहक को तीन प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। पहला है कार्यात्मक लाभ। पहला कौन सा है दोस्तों? कार्यात्मक लाभ। दूसरा क्या है? मनोवैज्ञानिक लाभ। तीसरा क्या है? सामाजिक लाभ। तीन प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। क्लियर? याद रखिएगा। उपभोक्ता वस्तुएं, कंज्यूमर प्रोडक्ट, अब इसको समझते हैं। विशिष्ट उत्पाद, देखिए विशिष्ट उत्पाद वे उत्पाद होते हैं जिनके कुछ विशेष लक्षण होंगे जिसके कारण इनको विशेष रूप से खरीदना चाहते हैं। इनके ब्रांड को अत्यधिक पसंद किया, पसंद करते हैं तथा इनके क्रेता भी बड़ी संख्या में होते हैं। ऐसे उत्पाद के क्रम में क्रेता भी अधिक समय एवं श्रम लगाने को तैयार रहते हैं। ये विशिष्ट उत्पाद होते हैं। एप्पल विशिष्ट उत्पाद है दोस्तों।
आता नहीं है आईफोन कि भैया उसके लिए लाइनें लग जाती हैं। कम आदमी होते हैं तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, कम आदमी होते हैं लेकिन वो ज़्यादा कीमत देने के लिए तैयार है ना, इस कारण से। जैसे एप्पल हुआ, ये सब हुए, इन सब में दरअसल दोस्तों ये लोग बिकते भी इसलिए ज़्यादा हैं ये क्योंकि इनकी कीमत भी ज़्यादा है। लोग स्टेटस के चक्कर में इन आईफोनों को या महंगे प्रोडक्टों को लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। चलिए दूसरा है सुविधा उत्पाद। आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, यहाँ से मैं आपको बताता हूँ, एक टाटा की नैनो कार चली थी, टाटा की एक नैनो कार चली थी ना, कितनी अच्छी बात थी कि भाई एक लाख में उन्होंने इस एक लाख में बजट में एक दे दी। आज अगर आप बुलेट को देखेंगे तो दो तीस के आसपास पहुंच गई है, पूरा वो ढाई लाख का है पूरा बजट एक बुलेट का, और उन्होंने एक लाख में आपके लिए फोर व्हीलर उपलब्ध करा दी। पर भारत में पता है वह क्यों नहीं चली? भारत में इसलिए नहीं चली क्योंकि भारत में अधिकतम आदमी अपने स्टेटस पे ज़्यादा ध्यान देता है, है ना, इस पे स्टेटस पे। उन लोगों को ये लगा कि यदि हम नैनो कार को खरीदेंगे तो लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे कि बताओ यार एक गाड़ी है और एक गाड़ी है और वो भी इनने वो एक लाख में खरीद ली, समझ समझिएगा आप। तो ये क्या था, नैनो का कम हो जाना, तो इसीलिए नैनो की जो बिक्री है वह कम हो गई। फिर नैनो इतनी ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाई। इसके अलावा अगर देखा जाए तो अन्य जो देश होते हैं और वहाँ पर यदि नैनो को चलाया जाता है एक तरीके से देखें, चूंकि भारत में वह इतना व्यापार नहीं कर पाई तो उन्होंने फिर आगे उसको चलाया नहीं। अन्य देशों में ज़्यादा, क्योंकि अन्य देश जो हैं वो आधुनिक हैं और वो लोग समझते हैं, उन्होंने सुविधा पूर्वक, मतलब वो लोग सुविधा के अनुसार रहते हैं, स्टेटस के अनुसार नहीं होते, सुविधा के अनुसार रहते हैं। आप लोगों ने देखा होगा बड़े-बड़े देशों में कि बड़े-बड़े लोग जो हैं वो लोग आज की डेट में गाड़ियों को छोड़कर साइकिल चलाना पसंद कर रहे हैं। भारत में आप लोगों ने बहुत कम देखा होगा कोई नेताजी साइकिल चला रहे हो, कोई बड़ा आदमी साइकिल चला रहा हो। आदमी तो अरे यार लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे। तो ये बहुत सारी फैक्ट थे उन्होंने टाटा अगर देखा जाए तो लेने के लिए तो बहुत बढ़िया शानदार चीज़ वो लेके आए, पर नहीं चला क्योंकि लोगों की जो सोच है वो अलग टाइप की है। चलिए, सुविधा उत्पाद वे उपभोक्ता वस्तुएं जिन्हें उपभोक्ता बार-बार खरीदता है, तुरंत खरीदता है तथा बिना अधिक समय एवं श्रम खरीद श्रम लगाए खरीदता है, सुविधा उत्पाद कहलाती हैं। ऐसे उत्पाद के उदाहरण हैं जैसे कि सिगरेट, आइसक्रीम, दवाइयाँ, समाचार पत्र, स्टेशनरी का सामान, टूथपेस्ट आदि। इन उत्पादों का प्रति इकाई मूल्य कम होता है तथा इन्हें थोड़ी मात्रा में खरीदा जाता है। क्लियर? यह है सुविधा वाले उत्पाद। क्रय योग्य वस्तुएं कौन-कौन सी हैं देखते हैं। क्रय योग्य उत्पाद वे उपभोक्ता वस्तुएं हैं जिनके क्रय के लिए क्रेता का अंतिम निर्णय लेने से पहले कई दुकानों पर जाकर तुलना, गुणवत्ता, मूल्य, बनावट, उपयुक्तता आदि में काफी समय लगता है। बाजारी वस्तुओं के कुछ उदाहरण जैसे कि कपड़े, गहने, फर्नीचर, रेडियो, टेलीविजन आदि। ये क्या है? क्रय योग्य वस्तुएं। अब देखते हैं ब्रांडिंग। ब्रांडिंग क्या है दोस्तों? ब्रांडिंग आप लोगों ने देखा होगा, ब्रांड नाम होता है ना किसी भी चीज़ का, जैसे एप्पल का ही अपना एक ब्रांड है, नाइक का अपना ब्रांड है, है ना, इस तरीके का नाइक का है, ये एप्पल बना होता है, तो ये ब्रांडिंग। अब ये क्या है इसको देखते हैं। उत्पाद के संबंध में किसी भी विपणनकर्ता को जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण निर्णय लेना होता है वह ब्रांड के संबंध में होता है। उसे यह निर्णय लेना होता है कि फर्म के उत्पाद का विपणन किसी ब्रांड के नाम से किया जाए या फिर सामान्य नाम से किया जाए। किसी उत्पाद का नाम, चिन्ह अथवा कोई प्रतीक आदि देने की प्रक्रिया को ब्रांडिंग कहते हैं। ब्रांडिंग से जुड़े कुछ शब्द इस प्रकार हैं। सबसे पहला ब्रांड। ब्रांड नाम, शब्द, चिन्ह, प्रतीक अथवा इनमें से कुछ कुछ का मिश्रण है जिसका प्रयोग किसी एक विक्रेता अथवा विक्रेता समूह के उत्पादों, वस्तुओं एवं सेवाओं की पहचान बनाने के लिए किया जाता है तथा इससे इन वस्तु एवं सेवाओं का प्रतियोगियों के उत्पाद में अंतर किया जा सकता है। ब्रांड एक व्यापक शब्द है जिसके दो घटक हैं, ब्रांड नाम और ब्रांड चिन्ह। ब्रांड नाम और ब्रांड चिन्ह। अब देखिए ब्रांड नाम क्या है। ब्रांड का वह भाग जिसे बोला जा सकता है उसको हम क्या कहेंगे, ब्रांड नाम। देखिए कितने अच्छे से अंतर किया उन्होंने। दूसरे शब्दों में ब्रांड नाम एक ब्रांड का मौखिक भाग है। उदाहरण के लिए Asian Paint, Saffola, Maggi, Lifebuoy, Dunlop, ये सभी ब्रांड के नाम हैं। दूसरा है ब्रांड चिन्ह। ब्रांड का वह भाग जिसे पुकारा तो नहीं जा सकता लेकिन पहचाना जा सकता है, देख के, छू के, ब्रांड चिन्ह कहलाता है। यह एक प्रतीक, आकार, अलग रंग अथवा शब्दों की बनावट के रूप में होता है। उदाहरण के लिए एशियन पेंट का गटू, ओनिडा का प्रेत, जीवन बीमा निगम का योग क्षमा या एनासिन का हथेली तथा चार उंगलियों के सभी ब्रांड। समझ रहे हैं ना आप, ये ब्रांड चिन्ह है। नाइक का इस तरीके के देखा होगा आप लोगों ने, इस तरीके का बना होता है ना। इसी प्रकार एडिडास का इस तरीके से होता है कुछ लगभग में। ये सब एक तरीके से ब्रांड के चिन्ह हैं और ऊपर जो थे वो उनके नाम थे जिनको हम ले सकते हैं। चौथा आता है ट्रेडमार्क, इसको समझिए। ब्रांड अथवा उसके किसी भाग को यदि कानूनी संरक्षण प्राप्त हो जाए, कानूनी संरक्षण प्राप्त हो जाए तो उसे ट्रेडमार्क कहते हैं। पूरा पढ़ते हैं फिर समझते हैं। यह संरक्षण किसी अन्य फर्म के द्वारा इसका इसके प्रयोग के विरुद्ध मिलता है। अर्थात जिस फर्म ने अपने ब्रांड का पंजीयन करा लिया है उसे इसके उपयोग करने का एकाधिकार प्राप्त है। ऐसी स्थिति में देश में कोई अन्य फर्म इस नाम अथवा चिन्ह का प्रयोग नहीं कर सकती। इसी को कहते हैं ट्रेडमार्क। यानी कि ट्रेडमार्क ये है कि अब इनके लिए कानूनी मान्यता प्राप्त हो गई। मान लीजिए नाइक कंपनी है, समझिए यहाँ से, मान लीजिए नाइक कंपनी है। अब ये आप लोगों ने देखा है कि भैया इनको एक तरीके से संरक्षण प्राप्त है। किसका संरक्षण? कि ये जो नाम है इसका नाम भी और इसके अलावा इसका चिन्ह भी सिर्फ एकाधिकार प्राप्त है, यानी कि वो अकेले करेंगे और कोई इसका उपयोग नहीं करेगा। आपने बहुत सारी जगह देखा होगा कि ऐसा लिखा रहता है, जैसे एन आई के ई और डबल ई लगा दिया, डबल ई लगा दिया, तो वो लोग नाइक का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, ये डबल ई उन्होंने इसी लगा दिया ताकि उनकी बंद नहीं हो जाए, क्योंकि यदि उन्होंने उनके विरुद्ध में कार्रवाई करने की प्रयास, प्रयास किया तो उन्होंने ये जो ई ई खाली लगाया, अगर यह ई नहीं लगाएंगे तो फिर उनकी वह कंपनी या उनने जो भी अपना एक छोटा सा अपना बिजनेस वगैरह चालू किया हो वो सब बंद हो जाएगा। आप लोगों ने कईयों बार देखा होगा, बहुत सारे उत्पादों को उठा लीजिए, उनके लास्ट में कुछ ऐसा अक्षर बढ़ा देंगे या कुछ अलग कर देंगे, लेकिन देखने में तो वो उसी के जैसा लगता है, देखने में नाइक के ही जैसा लगेगा, पर उसमें कुछ थोड़ा बहुत परिवर्तन कर देते हैं ताकि जो कंपनियां हैं उनके ऊपर दावा ना ठोक सकें। ठीक है, चलिए पैकेजिंग क्या है। हाल ही के वर्षों में सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन जिसने व्यावसायिक जगत को प्रभावित किया है वह है पैकेजिंग के क्षेत्र में। पैकेजिंग का अर्थ है किसी उत्पाद के डब्बे के आवरण को डिजाइन करना एवं उनका उत्पादन कार्य। पैकेजिंग की कई उत्पादों के सफल विपणन अथवा इसकी असफलता में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बिल्कुल होती है दोस्तों, पैकिंग का बहुत ज़्यादा असर होता है। यदि कोई भी वस्तु या सामान आपको अच्छी पैक करी हुई मिल जाती है तो आप अपने आप आकर्षित हो जाते हैं। आपका प्रयास ये रहता है कि अगली बार यदि कोई सामान खरीदूं तो यहीं से खरीदूं। ये पैकिंग की एक खास बात होती है। और पैकिंग यदि आपको ऐसी मिल जाती है कि यार इसमें मज़ा नहीं आया, तो एक तरीके से देखा जाए तो उसकी बिक्री तो कम नहीं होती, लेकिन आपका मन फिर उसको खरीदने का ज़्यादा नहीं होता। देखिए पैकेजिंग के तीन स्तर होते हैं। पहला स्तर देखते हैं, प्राथमिक पैकेजिंग। ये क्या है? इसका अभिप्राय उत्पाद की सीधी पैकेजिंग से है। कुछ मामलों में प्राथमिक पैकेज में ही वस्तुओं को तब तक रखा जाता है जब तक कि उपभोक्ता उनका उपयोग ना उपभोग ना करे, जैसे मोजों के लिए प्लास्टिक बैग, जब तक उपभोक्ता उनका उपभोग ना करे। जबकि कुछ मामलों में उत्पाद के समाप्त होने तक उन्हें इसी में रखा जाता है, जैसे टूथपेस्ट की ट्यूब, माचिस की डिब्बी। समझिएगा, अब जैसे कि टूथपेस्ट आजकल के समय में ऐसे आ रहे हैं कि आप लोग देखेंगे कि उसमें दोनों हाथों की आवश्यकता नहीं है। मतलब कि आपने सीधा अपना ब्रश लिया, ब्रश वहां पे लगाया और ऊपर एक बटन दबाया तो अपने आप में टूथपेस्ट ऊपर आ जाएगा। तो लोगों के मन में इस पैकिंग के प्रति आकर्षण जरूर पैदा होगा। वो लोग सोचेंगे कि यार इस वाले को लें, इसको नहीं लें। समझिएगा बात को, क्लियर। द्वितीयक पैकेजिंग क्या है? यहाँ पे आप आपने प्रा-, प्राथमिक पैकेजिंग को समझा, अब द्वितीयक पैकेजिंग देखते हैं। यह सुरक्षित रखने के लिए एक अतिरिक्त परत होती है जिसे उस समय तक रखा जाता है जब तक कि उसका उपयोग प्रारंभ ना हो जाए। यानी कि जैसे टूथपेस्ट है तो उसके ऊपर एक कागज का जो पूरा पैकेट होता है वो, जैसे शेविंग क्रीम की ट्यूब साधारणतः गत्ते के बॉक्स में रखी जाती है। ये वही मैंने जो अभी आपको बता दिया, शेविंग क्रीम को देख लीजिए। चलिए तीसरा, परिवहन के लिए पैकेजिंग। इससे अभिप्राय एक और पैकेजिंग से है जो संग्रहण, पहचान अथवा परिवहन के लिए आवश्यक है। आप लोगों ने देखा होगा कि अब इन्हीं को एक तरीके से देखा जाए तो एक कार्टून में रख दिया जाता है। उस कार्टून को बढ़िया टेप लगा के पैक कर देते हैं। अब कार्टूनों को चाहे ऊपर से फेंको चाहे नीचे से फेंको, उनको इतने अच्छे तरीके से बनाया जाता है कि अंदर का जो मटेरियल है वह खराब नहीं होता। तो ये तीन प्रकार की पैकेजिंग होती है। अब आते हैं लेबलिंग पे। लेबलिंग क्या है? वो जो ऊपर इस तरीके से लगा दिए जाते हैं लेबल, नाम लिख दिया जाता है बढ़िया आकर्षण वाला। चलिए, वस्तु के विपणन में सरल सा दिखने वाला लेकिन एक महत्वपूर्ण कार्य पैकेज पर लगाने के लिए लेबल के स्वरूप को तय करना है। लेबल उत्पाद पर एक सरल सी पर्ची लगाने, जैसे कि स्थानीय गैर ब्रांड उत्पाद, चीनी, गेहूँ, दालें आदि, जो गुणवत्ता या मूल्य जैसी कुछ सूचनाएँ दिखाती हैं, से लेकर जटिल ग्राफिक्स जो ब्रांड उत्पाद के पैकेज पर होते हैं। देखिएगा लेबलिंग के कार्य, फंक्शंस ऑफ लेबलिंग। इसमें क्या होगा, इसमें इन, इनको अच्छे से याद रख लीजिएगा दोस्तों। इनमें से आता है कि इनमें से लेबलिंग का काम कौन सा है, तो आप लोगों को याद रहना चाहिए। तो लेबलिंग के कार्य कौन कौन से हैं, जैसे फंक्शन ऑफ लेबलिंग, कीमत का उल्लेख होगा उसके ऊपर। मान लीजिए ये लेबल है, आप लोगों ने देखा होगा ये इस तरीके से लेबल लगा दिया। अब इसमें उन्होंने सबसे पहले प्राइस डाल दी कितनी है। ग्राहक के साथ संबंध स्थापित करने में सहायक, इस तरीके के लिए लिख देंगे। मानक तथा अन्य विशेषताओं की जानकारी, और भी लेबल आप लोगों ने देखे होंगे, फ्रिज में ना रखें, निर्देशन दिए होंगे ये चौथे वाले में, फ्रिज में ना रखें, इतने डिग्री पर रखें। अब मानक तथा अन्य विशेषताओं की जानकारी, इसमें क्या-क्या प्रोडक्ट मिला हुआ है ये सब लिखा रहता है। तो इस प्रकार लेबलिंग का कार्य होता है। क्लियर? चार चीजों को याद रखिए, कीमत का उल्लेख, ग्राहक के साथ संबंध स्थापित करने में सहायक, मानक तथा अन्य विशेषताओं की जानकारी, प्रयोग संबंधी निर्देश। लेबलिंग के लाभ क्या होते हैं? एडवांटेज ऑफ लेबलिंग, उत्पाद के मानक का आश्वासन। क्या होता है? उत्पाद के मानक का आश्वासन। दूसरा, विज्ञापन हो जाएगा अपने आप ही, ग्राहक के प्रति सेवा भी हो जाएगी, अच्छी गुणवत्ता के माल की उपलब्धता हो जाएगी, कीमत में उच्चावचन पर रोक भी हो जाएगी। यानी कि मान लीजिए आपने सामान अपना कहीं किसी को दिया, उसमें आपने प्राइस पहले से ही डाल दी। अब जो छोटे दुकानदार हैं वो जुगाड़ में है कि यार कोई दिक्कत नहीं, इसको ज़्यादा में बेच देंगे, लेकिन वो बेच नहीं पाएगा क्योंकि प्राइस आपने मैक्सिमम प्राइस लिख रखी है कि वह उससे ज़्यादा नहीं बेच सकता, कम में तो बेच ले पर उससे ज़्यादा नहीं बेचेगा। ये हो जाते हैं लेबलिंग के लाभ। लेबलिंग की थोड़ी हानियां भी देख लें भैया। एक उत्पाद के पक्ष में दूसरे उत्पाद का विरोध, क्लियर। लागत में वृद्धि, यानी कि मान लीजिए एक ही कंपनी है, सुनिएगा, एक कंपनी है, अब एक कंपनी एक ही प्रकार के उत्पाद दो चार प्रकार के बना दी, तो इसमें लिख दिया, इसमें लिख दिया, इसमें लिख दिया, तो आपस में इनका विरोध हो गया ना कि आदमी सोचेगा इसको लें कि इसको लें, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, याद रखिएगा, है ना। दूसरा है लागत में वृद्धि, बिल्कुल जब आप अलग लेबल वगैरह लगाएंगे सब कुछ अलग होगा तो धन तो खर्च होगा ना भाई, ठीक। निरक्षर लोगों के लिए अनुपयोगी। भारत में हम देखते हैं आज भी निरक्षरता कहीं कहीं पर बहुत ज़्यादा है, जैसे बिहार को उठा लिया जाए या अन्य आदिवासी क्षेत्रों को उठा लिया जाए, वहाँ पर निरक्षर लोग काफ़ी हैं, तो यहाँ पर भी यह अनुपयोगी सिद्ध हो जाती है। एक मिनट रुकिएगा दोस्तों, चलिए दोस्तों, कहाँ थे अपन? लेबलिंग की हानियाँ या दोष। तो लागत में वृद्धि होगी, निरक्षर लोगों के लिए अनुपयोगी है भाई। अब जब पढ़े लिखे नहीं है तो उसमें क्या देखेंगे, क्या क्या प्राइस है, इसमें क्या क्या मिला हुआ है। प्रमापीकरण की दशा में ही प्रभावकारी। कब? प्रमापीकरण की दिशा में ही प्रभावकारी होगी, जहां पर प्रमापीकरण होगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रवर्तन मिश्र, ये क्या है? इन्फोर्समेंट मिक्स। प्रवर्तन मिश्र से अभिप्राय संगठन के द्वारा अपने संप्रेषण के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए सभी प्रवर्तन तकनीकों को मिलाकर प्रयोग करना है। विपणनकर्ता अपनी फर्म के उत्पाद के संबंध में ग्राहकों को सूचित करने एवं खरीदने के लिए तैयार करने के लिए संप्रेषण के विभिन्न तकनीकों का प्रयोग करता है। ये तकनीकें कौन-कौन सी हैं देखिए दोस्तों, विज्ञापन, व्यक्तिगत विक्रय, विक्रय संवर्धन एवं प्रचार। इन तकनीकों को प्रवर्तन मिश्र के तत्व भी कहा जाता है तथा प्रवर्तन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इनके मिश्रणों का उपयोग किया जा सकता है। विज्ञापन, एडवर्टाइजमेंट, ये क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> विज्ञापन मांग की रचना एवं वृद्धि करने की एक ऐसी कला है जिसमें मौखिक, लिखित तथा चित्रित शब्दों के माध्यम से वस्तु, सेवाओं तथा विचारों को प्रस्तुत किया जाता है और उनका क्रय करने के लिए उपभोक्ताओं को प्रेरित किया जाता है। क्लियर? विज्ञापन के अंतर्गत वे सभी क्रियाएं शामिल हैं जिनके द्वारा अव्यक्तिगत रूप से जनता को वस्तुओं तथा सेवाओं की सूचना दी जाती है और उन्हें इनका क्रय करने के लिए प्रेरित भी किया जाता है। शायद विज्ञापन प्रवर्तन के लिए सबसे सामान्य रूप में उपयोग में आने वाला तकनीक है, जिसका भुगतान विपणनकर्ता कुछ वस्तु एवं सेवाओं के प्रवर्तन के लिए करते हैं। विज्ञापन के सर्वसाधारण माध्यम समाचार पत्र, पत्रिकाएं, टेलीविजन एवं रेडियो हैं। क्लियर? चलिए, विक्रय संवर्धन, सेल्स प्रमोशन, विक्रय संवर्धन। देखिए आप यदि english से समझते हैं तो जल्दी समझ में आ जाता है। क्या बता रहा है, सेल्स प्रमोशन कैसे होगा, पहले तो है क्या, पहले ये समझते हैं। विक्रय संवर्धन से तात्पर्य लघु अवधि प्रेरणाओं से है जो क्रेता को वस्तु अथवा सेवाओं के तुरंत क्रय करने के लिए होती है। इनमें विज्ञापन, व्यक्तित्व, विक्रय एवं प्रचार को छोड़कर कंपनी के द्वारा अपनी बिक्री बढ़ाने की अन्य सभी प्रवर्तन तकनीक सम्मिलित होती हैं। विक्रय संवर्धन क्रियाओं में नगद छूट, बिक्री प्रतियोगिताएं, मुफ्त तोहफे एवं मुफ्त नमूनों का वितरण। विक्रय संवर्धन अन्य प्रवर्तन के प्रयत्न जैसे विज्ञापन, व्यक्तिगत विक्रय पूरक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। यह है विक्रय संवर्धन। विक्रय संवर्धन के लाभ, ध्यान आकर्षण मूल्य। विक्रय संवर्धन क्रियाएं प्रोत्साहन कार्यक्रमों का उपयोग कर लोगों का ध्यान आकर्षित करती हैं। दूसरा, नए उत्पाद के अवतरण में उपयोगी। जब भी किसी उत्पाद को बाजार में लाया जाता है तब विक्रय संवर्धन यंत्र बहुत प्रभावी हो सकते हैं। यह लोगों को अपने नियमित खरीद से हटाकर नए उत्पाद का उपयोग करने के लिए प्रेरित करते हैं। क्या करते हैं? प्रेरित करते हैं। प्रचार यानी पब्लिक सिटी। प्रचार की एक सीमा है, प्रचार की एक सीमा है। प्रवर्तन के माध्यम के रूप में यह विपणन फर्म के नियंत्रण में नहीं होता। समाचार माध्यम सूचना के केवल उस भाग को प्रसार करते हैं जो समाचार के योग्य होते हैं, जो निश्चित क्षेत्र में किसी प्रकार की उपलब्धि माने जाते हैं। इसलिए कोई फर्म प्रचार को अपने उत्पाद के सक्रिय प्रवर्तन के रूप में प्रयोग नहीं कर सकती। क्लियर? देखिए, प्रचार के इस रूप में विज्ञापन के समान है कि यह भी गैर व्यक्तिक संप्रेषण है, लेकिन विज्ञापन के विपरीत यह बिना किसी भुगतान के संप्रेषण है। जब किसी उत्पाद अथवा सेवा के संबंध में जन समाचार माध्यम में पक्ष में समाचार आता है तो इसे ही प्रचार कहते हैं। प्रचार की दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। पहला, प्रचार एक बिना भुगतान का संप्रेषण है। क्या है? बिना भुगतान का संप्रेषण है। इसमें विपणन इकाई का प्रत्यक्ष रूप से कोई खर्चा नहीं लगता, समझना। दूसरा, इसके संचार का कोई निर्दिष्ट सौजन्यकर्ता नहीं होता क्योंकि इसमें संदेश एक समाचार के रूप में जाता है। प्रचार में क्योंकि सूचना एक स्वतंत्र स्रोत के माध्यम से दी जाती है। जनसंपर्क, पब्लिक रिलेशंस कितना महत्वपूर्ण है दोस्तों। एक संगठन के जनमत का प्रबंधन करना एक महत्वपूर्ण कार्य है जो विपणन विभाग के द्वारा निष्पादित निष्पादित किया जाता है। व्यवसाय को अपने ग्राहकों, आपूर्तिकर्ताओं तथा व्यापारियों से प्रभावी संप्रेषण करना होता है, क्योंकि विक्रय तथा लाभ में वृद्धि करने हेतु ये साधन है। संगठन अथवा उसके उत्पाद के प्रत्यक्ष संपर्क में आने वालों के अलावा सामान्य जनता के अन्य सदस्य भी हैं, जिनकी आवाज अथवा मत समान रूप से महत्वपूर्ण है। ये जनता कंपनी और उसके उत्पादन में रुचि ला सकती है।
तथा उसके उद्देश्य को प्राप्त करने की व्यवसाय क्षमताओं पर प्रभाव डाल सकती है। अतः यह आवश्यक हो जाता है कि जनमत तथा जनता के साथ कंपनी के संबंधों का नियमित आधार पर प्रबंधन किया जाए। इसलिए जनता की नज़रों में कंपनी की छवि तथा व्यक्तिगत उत्पादन के प्रवर्तन तथा संरक्षण हेतु कई प्रकार के कार्यक्रम जनसंपर्क में शामिल होते हैं। जनसंपर्क की भूमिका। जनसंपर्क की भूमिका की चर्चा उन कार्यों के संदर्भ में की जा सकती है जो जनसंपर्क विभाग के द्वारा किए जाते हैं। विपणन विभाग के हाथों में जनसंपर्क अपने आप में एक महत्वपूर्ण उपकरण है जिसे व्यवसाय के लाभ के लिए उपयोग किया जा सकता है। जनसंपर्क किसके लिए? व्यवसाय के लाभ के लिए। जनसंपर्क विभाग के द्वारा निम्नलिखित पाँच कार्य होंगे। पहला, प्रेस संपर्क। संगठन के बारे में सूचना के प्रेस में सकारात्मक तरीकों से प्रस्तुत किए जा, किए जाने की आवश्यकता है। समाचार बनाने हेतु एक कहानी का विकास तथा अनुसंधान कौशल आवश्यक है तथा जनसंचार माध्यमों को प्रेस प्रकाशनी स्वीकृत कराना एक कठिन कार्य है। जनसंपर्क विभाग कंपनी के बारे में सही तथ्य तथा सही तस्वीर प्रस्तुत करने हेतु जनसंचार माध्यमों के संपर्क में रहता है। अन्यथा यदि समाचार अन्य स्रोतों के लिए जाएँ तो वह विकृत हो सकते हैं। उत्पाद प्रचार। नए उत्पादों के प्रचार हेतु विशेष प्रयास आवश्यक होते हैं तथा कंपनी को ऐसे कार्यक्रम प्रायोजित करने होते हैं। जनसंपर्क विभाग ऐसी घटनाओं के प्रयोजनों का प्रबंध करता है। समाचार सम्मेलनों, संगोष्ठियों तथा प्रदर्शनियों तथा प्रदर्शनियों जैसे खेलकूद तथा सांस्कृतिक घटनाओं के आयोजन के द्वारा कंपनी अपने नए उत्पादों के प्रति ध्यान आकर्षित कर सकती है। चलिए और देखते हैं। निगमित संप्रेषण। जनता तथा संगठन में कर्मचारियों के साथ संप्रेषण के माध्यम से संगठन को अपनी छवि को संवर्धित करने की आवश्यकता होती है। अतः यह सामान्यतः संवाद पत्रों, वार्षिक प्रतिवेदनों, विवरणिकाओं, लेखों तथा दृश्य श्रव्य सामग्री की सहायता से किया जाता है। लॉबी प्रचार। व्यवसाय तथा अर्थव्यवस्था से संबंधित नीतियों के बारे में संगठन को सरकारी कर्मचारियों, कंपनी मामलों के मंत्री, उद्योग तथा वित्त से व्यवहार करना पड़ता है। औद्योगिक दूरसंचार तथा कराधान नीतियों के निर्माण के समय सरकार मुख्य हितधारिकाओं के विचार आमंत्रित करती है तथा वाणिज्य एवं व्यापार संघों के साथ स्वस्थ संबंध रखना चाहती है। जनसंपर्क विभाग उन विनियमों का संवर्धन अथवा विरोध करने में वास्तव में क्रियाशील होता है जो उसे कंपनी संगठन को प्रभावित करते हैं। क्लियर? ये था लॉबी प्रचार।
चलिए दोस्तों, तो आज की जो अपनी क्लास है वह समाप्त होती है। अन्य क्लासों की अपेक्षा थोड़ी बड़ी थी क्योंकि अपन ने इसमें दो टॉपिकों को रखा था। जहां आप इसको एक से दो बार देखेंगे तो अपने आप ये आपके लिए अच्छे से याद हो जाएंगी। इसके बाद प्लेलिस्ट में जाइएगा, उसमें चेक कर लीजिएगा जो वन लाइन वाले क्वेश्चन हैं व्यवसाय और वाणिज्य से संबंधित, उनको आप जहां देख लेंगे तो अपने आप आपके लिए पूरा का पूरा ये जो टॉपिक है वह क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों आप लोगों को सलाह दूंगा, पेपर आने वाला है, जितनी जल्दी हो सके आप लोग इनको करते चले जाएं। लगभग मैं आप समझ लीजिए चौबीस फरवरी चौबीस फरवरी को प्रबंधन की लास्ट क्लास होगी। इसके बाद फिर अपन इसका रिवीजन करना चालू कर देंगे। रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि उसके बाद फिर समय आप जानते ही हैं, लगभग में दस दिन अपने पास में बचेंगे, है ना। दस नहीं, लगभग पंद्रह दिन वो रहेंगे, पंद्रह तो बीस दिन और आप लोगों के पास में बचेंगे, अठारह से बीस दिन, उसमें अपन लोग अच्छे से इसकी प्रैक्टिस करेंगे, है ना। चलिए दोस्तों, तो अपन इसको आज की क्लास को बंद करते हैं, समाप्त करते हैं, मिलते।